तो जैसा कि आप लोग जान ही चुके होंगे कि एग्ज़ाम डेट जो है आ चुका है और एग्ज़ाम जो है RRB NTPC का एग्ज़ाम 28 दिसंबर 2020 से मार्च 2021 तक चलेगा। तो इसके लिए आप तैयार तैयार हो जाइए। और सबसे बड़ा बात यह है कि घबराना बिल्कुल नहीं है, एकदम आसान आराम से काम करना है, एकदम आ, मतलब स्मार्टली काम करना है और एकदम आराम से, इन्हें कि घबराना नहीं है, इसमें एकदम पैनिक नहीं होना है कि बस मेरा एग्ज़ाम है तो हम ये करेंगे वो करेंगे, नहीं। आपको एकदम आराम से स्मार्टली और एकदम step by step step by step काम करना है। तो इतना दिन से आपका एग्ज़ाम डेट आ चुका है, आप लोग तैयारी कर ही रहे होंगे और अभी भी कर ही रहे होंगे। तो बस इस वीडियो के माध्यम से हम यही बताना चाह रहे हैं कि अभी जो आपका टाइम ज़्यादा तो बचा नहीं है, पच्चीस दिन करीब बचा है। तो अभी का समय जो है घबराने का नहीं है, अच्छे से काम करने का है। तो हम इस पर किस तरह अपना प्लानिंग को एग्जीक्यूट करेंगे, किस तरह अपने प्लानिंग पे काम करेंगे, तो इसी के ऊपर हम देखते हैं। सबसे पहली बात तो ये जान लीजिए कि ये जो एग्ज़ाम कंडक्ट करा रही है इसका सब जिम्मा लिया है किसने, टीसीएस ने। टीसीएस बोले तो टाटा कंसल्टेंसी सर्विस, तो उन्होंने इसका बीड़ा लिया है। तो इससे पहले जो एग्ज़ाम सब रेलवे का हुआ है तो टीसीएस ने कंडक्ट कराया है। तो आप जो पिछला जो ग्रुप डी का एग्ज़ाम सब हुआ उसका पेपर्स को अच्छा से स्टडी ज़रूर करिएगा। जो जो पेपर्स आपका ग्रुप डी में हुआ था 2018-19 में जब भी हुआ, आप उसको जो पिछले ईयर्स के जो जितने भी ग्रुप डी के क्वेश्चंस हैं और RRB NTPC उसके अनुरूप में आप देखेंगे RRB NTPC के तुलना में तो आरआरबी आपका ग्रुप डी का क्वेश्चन काफ़ी हार्ड आया था। तो उसके अनुसार ही आपको पैटर्न फॉलो करना है, क्योंकि टीसीएस क्वेश्चन हो सकता है सेट करेगा, तो उसी अनुसार आपको काम करना है। तो पिछले ईयर्स के जितने भी क्वेश्चन हो उसका स्टडी अच्छे से करिएगा, मतलब गोल फिक्स कर लीजिए कि ये करना है। बहुत आदमी बहुत तरह के बात बना बनाते हैं और बनाते रहेंगे, और आपको क्या करना है, खुद पे विश्वास रख के कि नहीं हम ये कर सकते हैं, हम ये बिल्कुल कर सकते हैं, इस पर हमको ध्यान देना है। ये नहीं कि कोई बोल दिया यार ते, तेरे से नहीं होगा, तेरा तो नंबर कम आ रहा है, तो इस पर ध्यान नहीं दे के हम अपना गोल को ध्यान में सामने रख के और उस पर हम काम करेंगे तो हमारा जो है आपका निश्चिंत ही इसमें सिलेक्शन हो जाएगा। एक और इम्पोर्टेंट बात, ज़रूरी बात क्या कि आप लोग पढ़ाई के चक्कर में अपना खाना पीना वगैरह सब भूल के बैठ जाइएगा और फिर पता चले कि कुछ दिन में बीमार हो गए और मतलब ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। सब कुछ का एकदम प्रॉपर डाइट, प्रॉपर सब कुछ, प्रॉपर सुबह में टहलना, सुबह में थोड़ा सा वॉकिंग, व्यायाम जो भी है करके ही अपना पढ़ाई वढ़ाई स्टार्ट करें, ताकि आप जब एग्ज़ाम देने जाए तो फिजिकली फ़िट तो हो ही, क्योंकि फिजिकली फ़िट होंगे तभी मेंटली भी फिट होंगे, तो दोनों चीज़ ज़रूरी है। तो फिजिकली मेंटली दोनों का ध्यान रखें। एक बात, एग्ज़ाम जो होगा कितने मार्क्स का होगा, हंड्रेड मार्क्स का, तो और उसके लिए समय कितना मिलेगा, नब्बे मिनट, तो टाइम काफ़ी है, इससे घबराना बिल्कुल नहीं है। इन्हें कि अब मेरा स्पीड नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं, वो सब एक बहाना है।
आप बस अपना एक्यूरेसी पे ध्यान दीजिए कितना आपका सही हो रहा है, और आप, आपका अगर मतलब क्वेश्चन बन रहा है तो आप जान लीजिए कि एग्ज़ाम में भी क्वेश्चन बनेगा। अब हम प्लानिंग का बात करते हैं। प्लानिंग जो है हमारा आज है 5 दिसंबर 2020, हमारा प्लानिंग स्टार्ट होता है 6 दिसंबर 2020 से। तो हम जो प्लानिंग बनाए हैं 6 दिसंबर 2020 से, हम 5 दिन का फर्स्ट 5 दिन का पाँच पाँच दिन का एक प्लानिंग तैयारी की है। जैसे जैसे कल 6 तारीख है तो 6 7 8 9 10, तो 5 दिन का जो समय होगा उसमें आपको क्या करना है। तो सबसे पहले मान लीजिए आप सुबह में जितना बजे भी उठते हैं, लेकिन एग्ज़ाम ऐसा प्रेशर देता है कि आदमी को सही से नींद नहीं आता है, तो नींद भी लेना ज़रूरी है। लेकिन ओरिजिनली में मानिए ये जो बेरोज़गारी का जो प्रेशर होता है जिसके कारण आदमी को नींद नहीं आता है, तो ऐसे आदमी सुबह में उठ ही जाता है। लेकिन फिर भी कोशिश करिए कि अच्छा से सोइए और अच्छा नींद लीजिए। तो सुबह में उठिए कम से कम छः बजे, अब जितना बजे उठने का मन हो उठिए, लेकिन सात बजे तक आप फ्रेश जो है होकर तैयार हो जाइए। सात बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक एक मॉक टेस्ट लगाइए, मतलब एक मॉक टेस्ट को सॉल्व करिए। उसके बाद उसका एनालिसिस करिए, पंद्रह मिनट का बीच में गैप लीजिए, उसके बाद उसका एनालिसिस करिए। आपको कम से कम दो घंटा एनालिसिस में लगेगा। तो मान के चलिए आप अगर आठ पैंतालीस से दस पैंतालीस तक एनालिसिस करिए, दो घंटा लीजिए एनालिसिस में। एनालिसिस एक ऐसा चीज़ है ना, अगर आप उसको उस पर ध्यान दे दिए, उसका एक एक क्वेश्चन को समझ लिए, अभी नहीं कि पता चले कि आपको बोल दिया जाए कि मान लीजिए सपोज एक क्वेश्चन हम कर रहे हैं कि आपको क्वेश्चन मान लीजिए पूछ लिया जाए कि श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल क्या है, ठीक, तो आप सीधा उस क्वेश्चन को का आंसर देख के और आगे बढ़ जाएंगे, तो ऐसा नहीं। आपको अब आप देखिए आप क्वेश्चन क्या पूछना चाह रहा है, श्रीलंका के बारे में पूछ लिया तो उसके अगल इंडिया के अगल बगल में कौन सा देश है, ये श्रीलंका है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, इधर भूटान है, ये सब का राष्ट्रीय खेल एक बार देख लेंगे। इससे क्या होगा, हमारा जो अगर मान लीजिए उससे जुड़ा हुआ कोई भी क्वेश्चन आएगा तो हम एग्जाम में अच्छे से क्रैक कर लेंगे। तो एनालिसिस ये हुआ। तो उसके बाद सेकेंड मॉक टेस्ट भी लगाना है आपको। फिर दो आप एक दो घंटा गैप ले लीजिए, उसके बाद फिर से एक बजे स्टार्ट करिए दिन में, दिन का एक बजे से लेके अढ़ाई बजे तक एक मॉक टेस्ट और लगाइए। फिर उसका एनालिसिस करिए दो पैंतालीस से कितना पाँच बजे तक, मान लीजिए पाँच बजे तक दूसरा मॉक टेस्ट का एनालिसिस कर लिए। चलिए अब पाँच बजे से सात बजे तक आपको जो घूमना फिरना है, जो लोग ट्यूशन व्यूशन पढ़ाते हैं या फिर जो करते हैं, अपना काम कर लीजिए। उसके बाद सात बजे आप फिर से बैठ जाइए पढ़ने के लिए तीन घंटा। अब इस तीन घंटा के दौरान में क्या करना है, सात बजे से दस बजे तक पढ़ना है। सात बजे से आठ बजे तक आपका पहला काम है आपका मैथ्स में, मैथ्स में कम से कम मान के चलिए कम मिनिमम फाइव और मैक्सिमम दस क्वेश्चन टफ क्वेश्चन लेना है, मतलब थोड़ा टफ होना चाहिए। और वैसा भी वैसा क्वेश्चन लीजिए जो जो टॉपिक आपसे नहीं बन रहा है, तो उसका कम से कम दस क्वेश्चन, दस मिनिमम पाँच है, मैक्सिमम दस क्वेश्चन लीजिए जो थोड़ा टफ हो। टफ क्वेश्चन को बनाइएगा तो आपका कॉन्फिडेंस जो होगा बूस्ट हाई होगा, कॉन्फिडेंस हाई होगा, तो आपका जो एग्ज़ाम का लेवल जो है, एग्ज़ाम में क्वेश्चन सॉल्व करने का लेवल को उठा देगा। और वो जो चार पांच क्वेश्चन मान लीजिए अगर रोज़ आप बनाते हैं और उससे आप मान लीजिए कि आप चार पांच नंबर अगर आपका इंक्रीज होता है तो आप कितने लाखों मतलब बच्चों से आप आगे बढ़ जाएंगे। तो ये सब ये से एक एक चीज़ है जिससे आप आप मतलब भीड़ को हटा के आगे बढ़ सकते हैं। और जो सेकंड आवर होगा, मतलब आपका मान लीजिए एक घंटा तो ये किए, दूसरे घंटे में आपको क्या करना है कि जितना भी आपका जीएस का टॉपिक है, मान लीजिए जीएस का टॉपिक कम से कम दो टॉपिक पर डे आप कोई अच्छा टॉपिक उठाइए। जैसे आप साइंस से ज़्यादा क्वेश्चन आता है, बायोलॉजी से, आपका केमिस्ट्री से, फिजिक्स से, तो उसका कोई भी दो टॉपिक उठाइए और उसको मान लीजिए जो टॉपिक आपको लग रहा है कि मेरा लग रहा है इसमें कुछ छूटा हुआ है, तो उसको क्लियर कर लीजिए। दो टॉपिक कम से कम, दो टॉपिक, दो से तीन टॉपिक जो ऐसा आपको एक घंटा में जितना कवर हो जाए उसको कवर कर लीजिए। तो उससे क्या होगा कि आपको ये नहीं लगेगा कि सिर्फ हम मॉक टेस्ट ही कर रहे हैं, आपको साथ में लगेगा कि हम पढ़ भी रहे हैं साथ में, तो आपका कॉन्फिडेंस जो होगा हाई होते रहेगा। और जो तीसरे घंटे में हमको क्या करना है, जो हमारा देखिए बहुत लोग तो अपना मान लीजिए कि करंट अफेयर्स कर ही रहे होंगे और कर भी लिए होंगे, लेकिन आपको अगले एक घंटा एक घंटा में क्या करना है कि इस घंटे में आपको जितना भी आपका करंट अफेयर्स का पार्ट है उसको आप क्लियर करिए। इसके लिए अभी हम हाल ही में एक किताब देखे थे, मतलब घर पे गए थे, मेरा भाई भी मतलब तैयारी करता है, तो हम देखे उसके बाद एक, एक स्पीडी का बुक रखा हुआ था, स्पीडी करंट अफेयर्स वार्षिकांक बोल के, तो वो बहुत अच्छा किताब हमको लगा, तो आप लोग उसको परचेज कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा किताब है, तो उसको आप ख़रीद लीजिएगा, मतलब ज़्यादा ज़्यादा दाम नहीं है, तो उसको आप ले लीजिएगा। वार्षिक का आता है, मतलब एक साल का उसमें ए, रहता है पिछले एक साल तक, मतलब अगर आज आप खरीदेंगे तो आज से पिछले एक साल तक का उसमें कवर उसमें पूरा रहता है, तो उसको ले लीजिएगा। उसमें कुछ कुछ अच्छा अच्छा टॉपिक जो मिलेगा उसको कवर करिए। अब मान लीजिए कि ग्रैंड स्लैम का क्वेश्चन आया, तो ग्रैंड स्लैम ये नहीं कि अब हम पूरा पढ़ने लगे कि ये विजेता कौन है, उसका उप विजेता कौन है, उसका क्वार्टर फाइनल में कौन जीता, तो इतना नहीं देखना है। हमको देखना है कि ग्रैंड स्लैम का फ्रेंच, मान लीजिए फ्रेंच ग्रैंड स्लैम हुआ तो उसमें का विजेता कौन है, उसका उप विजेता कौन है, महिला में कौन है, जेंट्स में कौन है, बस। जो टॉपिक ट्रेंडिंग में है, जो टॉपिक ट्रेंडिंग में है, जैसे कि अभी हाल ही में देख लीजिए एमडीएच मसाले के जो हैं वो अभी हाल ही में एक्सपायर हुए हैं, तो उसका एमडीएच का पूरा जो है ना थोड़ा थोड़ा हिस्ट्री आप निकाल के देख लीजिएगा, हो सकता है उस टॉपिक से बेस्ट क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि ये सब टॉपिक जो ट्रेंडिंग में जो रहा है तो वो सब क्वेश्चन आपको आने का चांस है। और जैसे कुछ अभिनेता जो मतलब हाल ही में जैसे जो फेमस हुए हैं कोई भी, तो उसके बारे में भी आ सकता है। आईपीएल हाल में हुआ है, कहाँ हुआ है, ये सब भी आ सकता है, और कौन विजेता रहा, कौन उपविजेता रहा, तो इसको एकदम कवर करिएगा। जो ट्रेंडिंग टॉपिक है उसको तो छोड़ना ही नहीं है, उसको हम कवर ही करेंगे, उसको पूरी तरह से कवर करेंगे। तो ये रहा आपका, ये पाँच दिन का प्लान है। फिर छठे दिन आपको क्या करना है, आपको रेस्ट लेना है। रेस्ट तो लेना ही है, साथ में ये भी एनालिसिस करना है कि पिछले पाँच दिन में आपका क्या क्या आपका प्रोग्रेस हुआ, क्या आपका टॉपिक छूट रहा है, क्या चीज़ नहीं हो रहा है, तो उस चीज़ को आप कवर करिए। मैथ्स में मान लीजिए कोई टॉपिक कमज़ोर है, उसको कवर करिए। और भी मान लीजिए कोई चीज़ आपका कमज़ोर है, फिजिक्स में कोई टॉपिक कमज़ोर है, या फिर किसी से पूछना है तो पूछ लीजिए, या फिर यूट्यूब का मदद लीजिए, जैसे भी मदद लेना हो उस चीज़ को, उस पाँच दिन का जो गैप को, पाँच दिन में मान लीजिए कुछ छूट रहा हो तो उसको छठे दिन में क्लियर करिए। अब फिर से एक नए दिन के लिए स्टार्ट करिए। फिर नेक्स्ट पाँच दिन आपको सेम चीज़ को रिपीट करना है जो पिछले पाँच दिन में आपने किया, तो सेम चीज़ आप कम से कम इसको मतलब करेंगे। तो बस इसी जो पाँच दिन पाँच दिन करके आप इसको फॉलो करेंगे। कब तक जाएंगे, ग्यारह को मान लीजिए कि एक रेस्ट डे पड़ रहा है, उसके बाद बारह से लेके सोलह तक आप फिर से करेंगे। उसके बाद सत्रह को एक दिन आपका मान लीजिए रेस्ट तो होगा नहीं उस दिन, रेस्ट तो हमको लेना ही नहीं है अभी, अभी हमको ज़्यादा से ज़्यादा कवर करना है, तो रेस्ट नहीं लेना, उसमें पिछला चीज़ को कवर करना। और अठारह से लेके बाईस तक होगा, उसके बाद तेईस को फिर वही रेस्ट टाइप का जो बताए हैं पिछला टॉपिक सब मतलब कुछ छूट रहा उसको कवर करिए। उसके बाद चौबीस और पच्चीस को करिए, आपका सेम चीज़ को रिपीट करिए जो आप कर रहे हैं। तो इसको एकदम रेगुलरली फॉलो करिएगा तो आपका काफ़ी इम्प्रूवमेंट आएगा और मतलब हमको मेरे अनुसार काफ़ी अच्छा है और आप लोग इसको कवर करिए। और एक बात बहुत इंपॉर्टेंट बात, इसको एकदम ध्यान रखिएगा, और अगर दोस्त कोई हो तो उसको बताइएगा भी कि अगर एग्ज़ाम जो अभी आ चुका है तो एग्ज़ाम के लिए आपको करना क्या है कि खुद मोबाइल पे तो आप लोग देते ही होंगे, हम जान ही रहे हैं मैक्सिमम लोगों के पास मोबाइल होगा, लेकिन आप लोग को एग्ज़ाम देना है कहाँ, कंप्यूटर पे। तो आपको क्या करना है, कंप्यूटर पे जाके कहीं भी नियरेस्ट मान लीजिए साइबर कैफ़े होगा या फिर खुद के पास Laptop होगा, तो उस पर भी आप एग्ज़ाम दीजिएगा, ट्राई करिएगा। कम से कम उसके एग्ज़ाम का हैबिट होना चाहिए। ये नहीं कि आप एग्ज़ाम गए सीधा एग्ज़ाम, बहुत लोग ऐसे भी हैं कि जिनको ठीक से माउस पकड़ना भी नहीं आता है, तो इस सबको इसको पूरा प्रैक्टिस करके जाना है कि हमको मतलब कोई चीज़ में ये नहीं कि अब वहाँ कर रहे हैं अभी हमको कुछ समझे में नहीं आ रहा है, तो ये सब बिल्कुल नहीं करना है। अपना पूरा एकदम तैयार होके जाना है कि हमको एग्ज़ाम के दौरान एग्ज़ाम का माहौल क्रिएट कर लेना है साइबर कैफ़े में जाके, फिर वहाँ पे हम करके देखेंगे तो हमारा जो है पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thank you and keep watching.